Hello guys, welcome to my channel A R motivation. चलो आज के वीडियो शुरू करते हैं। आज से हम स्टोरी लाइन शुरू करने वाले हैं। आज की स्टोरी लाइन है बूढ़ी काकी। कहते हैं कि बुढ़ापा एक बार फिर से बचपन का दौर लेकर आता है। बूढ़ी काकी के साथ भी कुछ ऐसा ही था। वो अपने जीभ के स्वाद से बंध गई थी। उन्हें और किसी बात की परवाह ही नहीं थी। इसके साथ साथ रोने के अलावा उनकी ओर से कोई दूसरा सहारा भी नहीं था। उनके पांचों सेंस ऑर्गन, आंखें, हाथ और पैर जवाब दे चुके थे और ज़मीन पर पड़ी रहती। और अगर घर वाले उनकी मर्ज़ी के खिलाफ कोई काम करते या खाना परोसने में थोड़ी देर हो जाती या बाज़ार से मंगवाया हुआ कोई भी सामान नहीं मिलता तो रोने लगती। उनका रोना सिसकना आम रोना धोना नहीं था, वो गला फाड़ फाड़ कर रोती थी। उनके पति को गुजरे हुए बहुत लंबा समय बीत चुका था। छोटी छोटी उम्र में ही उनके बेटे भी भगवान के प्यार प्यारे हो गए थे। अब एक भतीजे के अलावा उनका और कोई नहीं था। उसी भतीजे का नाम उन्होंने अपनी सारी जायदाद लिख दी थी। भतीजे ने सारी जायदाद लिखवाते समय खूब लंबे चौड़े वादे किए, लेकिन वे सब वादे सिर्फ़ दलालों के सिखाए हुए झूठे वादे थे। हालाँकि उस जायदाद की एनुअल इनकम डेढ़ दो सौ रुपये के लगभग थी, जो उस समय के हिसाब से अच्छी रकम थी, लेकिन इतना मिलने के बाद भी बूढ़ी काकी को भर पेट खाना बहुत मुश्किल से मिलता था। इसमें उनके भतीजे पंडित बुद्धिराम का दोष था या उनकी पत्नी रूपा का, इसका फैसला करना आसान नहीं था। बुद्धिराम स्वभाव के भले आदमी थे, लेकिन सिर्फ़ तब तक जब तक उनकी तिजोरी पर कोई आँच ना आए। रूपा स्वभाव से ही तो तेज थी, पर भगवान से डरती थी, इसलिए बूढ़ी काकी को उसका मिजाज इतना खलता नहीं था जितना बुद्धिराम का दयालु स्वभाव। बुद्धिराम को कभी कभी अपने बुरे बर्ताव के लिए पछतावा होता था, लेकिन ज़्यादा खर्च का डर उनकी अच्छाई को दबाए रखता था। यहाँ तक कि अगर दरवाजे पर कोई भला आदमी बैठा होता और बूढ़ी काकी उस समय अपना राग अलापने लगती तो वो बहुत नाराज़ हो जाते और घर में आकर उन्हें ज़ोर से डांटने लगते। कम उम्र के लड़कों को बुद्धों पर वैसे भी बहुत गुस्सा आता है, और जब बुद्धिराम के लड़के अपने माता पिता का यह रंग देखते तो वो भी बूढ़ी काकी को सताया करते। कोई चुटकी काट कर भागता तो कोई उन पर पानी की कुल्ली कर देता। काकी चीख मार कर रोती थी, लेकिन यह बात जानी पहचानी थी कि वह सिर्फ़ खाने के लिए ही रोती हैं, इसलिए उनके रोने धोने पर कोई ध्यान नहीं देता था। हाँ, जब काकी गुस्से में आग बबूला होकर बच्चों को गालियाँ देने लगती तो रूपा वहाँ आ जाती। इस डर से काकी अपनी तलवार जैसी जीभ का कभी कभार ही इस्तेमाल करती थी, जबकि यह उपाय रोने से कहीं ज़्यादा असरदार था। पूरे परिवार में अगर काकी से किसी को प्यार था तो वो बुद्धिराम की बेटी लाडली थी। लाडली अपने दोनों भाइयों के डर से अपने हिस्से की मिठाई बूढ़ी काकी के पास बैठकर खाया करती थी। यही उसकी रक्षा करने वाली थी। और हालाँकि काकी के शरण में आना उनके लालच के कारण महँगा पड़ता था, लेकिन अपने भाइयों के अन्याय से ये सुरक्षा कहीं ज़्यादा ही बेहतर थी तो बस वो यहीं आ जाती। अपने अपने मतलब के इस रिश्ते ने आखिर उन दोनों में सहानुभूति का बीज बो दिया था। रात का समय था। बुद्धिराम के दरवाजे पर शहनाई बज रही थी। आज बुद्धिराम के बड़े लड़के मुखराम का तिलक आया था। यह उसी का जश्न था। घर के अंदर औरतें गा रही थी और रूपा मेहमानों के लिए खाना बनाने में बिजी थी। भट्टियों पर कढ़ाई चढ़ी हुई थी। एक में पूड़ियाँ कचौरियाँ निकल रही थी, दूसरे में अलग अलग पकवान बन रहे थे। एक बड़े हंडे में मसालेदार सब्ज़ी पक रही थी। मुँह में पानी भर देने वाली घी और मसाले की सुगंध चारों ओर फैली हुई थी।
बूढ़ी काकी अपनी कोठरी में उदास और दुखी बैठी हुई थी। यह स्वाद में घुली सुगंध उन्हें बेचैन कर रही थी। वे मन ही मन सोच रही थी, शायद मुझे पूड़ियाँ नहीं मिलेगी। इतनी देर हो गई, कोई खाना लेकर नहीं आया। लगता है सब लोग खा चुके हैं, मेरे लिए कुछ नहीं बचा। यह सोचकर उन्हें रोना आया, लेकिन अपशगुन के डर से वह रो ना सकी। आहा, क्या सुगंध है! अब मुझे कौन पूछता। जब रोटियों के ही लाले पड़े हैं, तब ऐसे भाग्य कहाँ कि भरपेट पूड़ियाँ मिले। यह विचार कर उन्हें रोना आया, मन दुखी होने लगा, लेकिन रूपा के डर से उन्होंने फिर मौन धारण कर लिया। बूढ़ी काकी देर तक इन्हीं दुखदायक विचारों में डूबी रही। घी और मसालों की सुगंध रह रह कर उनके मन को आपे से बाहर कर रही थी। मुँह में पानी भर भर कर आ रहा था। पूड़ियों का स्वाद याद करके दिल में गुदगुदी होने लगती। किसे आवाज़ लगाऊँ, आज लाडली बेटी भी नहीं आई। दोनों लड़के तो देख जाया करते हैं, आज उनका भी कोई पता नहीं है। कुछ पता तो चले कि क्या बन रहा है। इसके बाद की स्टोरी हम फिर से बाद में कंटिन्यू करेंगे। इसके तब तक के लिए bye bye, see you later. Subscribe कर दीजिएगा, तभी ये कहानी पूरी सुनने को मिल सकती है। Bye bye.